माजीना या मिले नजरिया सोहनों मेखुचानी बजरिया बजरिया कोता ही बला माजीना या मिले नजरिया नमस्कार देखर अड़ीसी24 और मैं हूँ आपके साथ मानसिक जेल में गाना गाकर चर्चित यूवत की बदल गई किश्वत इस मश्हूर सिंगर ने कहा मैं दूँगा गाने का मौका जेल में जाकर भी कोई शक्स सिलेब्रिटी बन सकता है ये बात बकसर के जेल में शराब पी कर गाने वाले बंदी को देख कर आपको समझा जा सकता है जेल में गाय गानी की वीडियो ने बंदी को देश भड में इतना जादा पॉपिलर कर दिया कि ना सिल उसे दो दिन में जेल से रिहा कर दिया गया बलकि अब उसे प्लेबैक सिंगिंग का एक बहुत अच्छा ओफर मिलने लगा है इन ओफरों में सबसे बड़ा नाम मशुहूर प्लेबैक सिंगर अंकित तिवारी का शामिल है बता दे आपको कि आश्की टू सहित कई बड़ी फिल्मों में अपनी गाईकी से लोगों का दिल जीत चुके अंकित तिवारी ने उस बंदी को म्यूजिक कंपनी के लिए एक गाना गाने को ओफर दिया है और उनके खातिरों में छुटका खाना नहीं खाता दरोगा जी हो चार दिन से पिया वाबा नपाता दरोगा जी हो चार दिन से पिया वाबा नपाता इस बार की जानगाडी अंकित ने खुद अपने ट्विटर अकाउंट से दी है बतादे आपको कि देवरिया से वधायक शल भमिनी तिरपाठी ने इस सक्ष का एक वीडियो ट्वीटर पर शेयर किया था कि टीवी के पूर्व सहयोगी चंद्र मोहन कुमार मिसरा के माध्यम से संपर्क करने पर पता चला कि ये क्यामूर का गरीब यूवक कनेया है नाशी में मिलने पर बिहार पुलिस ने इसे जेल भेज दिया था इनकी कानोनी मदद के उपराग इन्हें सुधारने का प्रयास होगा पता दे आपको किश्चल भामिनी तरिपाठी ने बताया है कि कनेया को जेल से रिहा कर दिया गया है त्रिपाटी ने लिखा है कि साथ ही यूपी के मशुहूर त्रिनेट स्टूडियो में गाना गाने का उन्हें अप्शर भी उपलब्त कराया जाएगा नशा एक सामाजिक बुराई है और सिर्फ कलाने शक्ती है इस बुराई को हडाने की इसी ट्विट की री ट्विट करते हुए अंकित तिवारी ने लिखा है कि शल भामिनी जी मैं इस व्यत्ती को अपनी म्यूजिक कंपनी की तरफ से एक गाना गाने का मौका जरूर देंगा और देता हूँ अंकित के अलावा कुछ और मूजिक कंपनीों ने भी कनया को गाना गाने का एक ओफर दिया है लेकिन अब देखना ये होगा कि यह शक्त अंकित तिवारी द्वारा दिये गए मौके का कितना जादा फायदा ले पाता है तो आपने देखा किस तरीके से जेल खेंडार वोड़कों सोची बिचारी आपने बला मुग दिये कोईसे जिसारी लागोता की सैया हमार गयले कालकाता दरुगाजी हो चाद दिल से पिया बन पाता दरुगाजी हो चाद दिल से पिया बन पाता बतादे आपको कि इस सक्ष को बिहार में जेल के अंदर बंद कर दिया गया था बतादे आपको कि शराप पी कर नशे के कारन इसको जेल में बंद कर आया गया था जेल के अंदर से इसका एक वीडियो सोसल मीडिया पर काफी तेजी से वाइडल हुआ जिसमें वो शक्स गाना गा रहा है उसके गाने से उसको पुरिदेश भर में इतनी जाड़ा पॉपुलारिची मिली कि अब उसको एक मशहूर सेंगर अंकित तिवारी ने अपने स्टूडियो में गाना गाने का मौका दिया है ऐसे ही तब हम अपडेट्स के लिए देखते रहे NBC24